नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत च्वागत है आपको सुनील कुमाट टेक्निकल में दोस्तों आपने थामनेल में देखा ही होगा कि बीना OTP और बीना पासपोर्ट की आपके एकाउन से पैसा हैख हो सकती है कैसे हैख होती है इस वीडियो में आपको मैं डिटेल्स बताऊंगा ATM का बरिमे और अगर आप ओनलाइन में शोपिंग हो रिचास हो कुछ भी करती है तो इन सब चीजों से आप कैसे करना है और किस तरह कैसे अपने एकाउन को सेप करके रखना है जो आपके पैसे हैं वो किसी की करन से हैक ना हो इस वीडियो में बताऊंगा अगर आप एक ATM यूजर है तो वीडियो को लास्ट तक देखते रही है आपको बहुत ज़्यादा मदत मिल जाएंगे तो नमस्कार दोस्तों मेरा नामे सुनिल और आप देख रही है सुनिल कुमार टेक्निकेल तो वीडियो क शुरू करती है आज के वीडियो को अगर पहले हम लोग बात करती है कि बीना OTP के हम लोग का एकाउंट से कैसे पैसा है को सकती देखिए ओनलाइन में ऐसा बहुत सरे वेबसेट है जिन वेबसेट के जोड़ी है आपके एकाउंट से बीना OTP और बीना पासपोर्ट के आप ओनलाइन में ऐसा बहुत वेबसेट है अगर आप इन सब वेबसेट के बरिवेश जानना चाहती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकती है मैं आपके लिए नेक्स वीडियो बना के देदूंगा कौन सा वेबसेट में किस तरह के से पैसा है कर लिया जाता है Step No.2 अगर आपका ATM कभी भी खो जाती है अगर गूम हो जाती है तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए सबसे पहले आपको ATM को block करना चाहिए customer care को call करके जो भी बेंग है आपका बेंग का branch पे call करना है और call करके आपने ATM को block करने के लिए इजाज़त दे दिना चाहिए और तुरनती आपके ATM को block कर देना चाहिए यह है step number two आपको यह process ज़रूर करना चाहिए Step No.3 आपका ATM का काड नमबर, ATM का CBB नमबर, ATM का XPR डेप और ATM का OTP यह कभी भी किसी को शेर नहीं करना है यह आपका personal चीज है यह कभी भी किसी का साथ भी शेर नहीं करना है Step No.4 आपका mobile पे कभी भी call आ सकती है ऐसे भी बोल सकती है आपके कि मैं इस ब्रांच से बोल रहा हूँ, customer care से बोल रहा हूँ आपका ATM का नमबर दीजिए आपके एकाउन में पैसा डाल दिया जाएगा Step No.4 अगर आप online में shopping करती है रिचास करती है या DTS का रिचास करती है कुछ भी करती है तो मैं जैस तरह से करती हूँ मैं भी आपको इसी तरह से बारिवरी के से समझाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ मैं भी ऐसा करता हूँ मैं कभी भी किसी भी एपलिकेशन से रिचास बगरा करती हूँ जो भी एपलिकेशन है मैं उनमें ATM का जब यूज करती हूँ तब उनमें card number सेव होता है तो मैं हर application में card number को वहां से delete करके रखता हूँ में कोई भी application में मेरा ATM card safe नहीं है तो ये आपको भी करना ज़रूरी है और करन लेना चाहिए कोई भी application में अपना personal चीज को safe करने के लिए ज़रूरत नहीं है जब आपका ज़रूरत परेका तब आप purchase करें online shopping करें और तुरंती अपने card number को उहां से delete कर देना चाहिए ये हो गया तो इस तरह से आप जो है ये सब काम करना है और ATM का बरे में मैंने एक video बना के रखा है कि ATM में किस तरह से online में shopping करना है CBB number क्या है ATM का card number क्या है एक्सपेर date क्या है ये सब काम कैसे करती है इसके लिए मैंने एक अलाग से video बना के रखा है जिसका link आपको i button में मिल जाएगा description में मिल जाएगा आप उहां से जाकर उस video को भी देख सकती है और ATM का बरे में बोखत कुछ आप जान सकती है दोस्तों उम्मित करता हूँ video आपको पसंद आया अगर ये video पसंद आया तो विडियो को like कीजिए चैनल पर पहली बर आई है तो subscribe करके all notification bell को जरूर रौन कर दीजिए अगर आपका मन में कुछ भी सवाल है तो आप मुझे comment section में जरूर बता सकती है मैं आपका reply जरूर करूँगा तो मिलते हैं एक नए विडियो नए ट्रोपिक के साथ तब तक के लिए जय हिंद